बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो मेरे प्यार आज मैं आपके लिए शादियों में बनने वाला मुतंजन लेके आया हूँ। बहुत आसान Recipe है, लेकिन इसमें मेजरमेंट बहुत अहम होती है। जैसे कि हलवे में कुछ चीज़ कम ज़्यादा हो जाए तो Recipe ख़राब हो जाती है। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, इतने शानदार खिले खिले निखरे हुए चावल कैसे बनाते हैं आज मैं आपको बताऊँगा। इंशाअल्लाह आपको बहुत ही स्पेशल बातें आज जानने को मिलेंगी। तो सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ढेर सारा हमें पानी चाहिए चावलों को बॉईल करने के लिए। याद रखिएगा, क्यों मैं आपको अभी बताता हूँ। सबसे पहली अहम बात, इसके लिए आपने सेला rice लेनी है, ठीक है। बासमती से भी ये Recipe बन जाती है, लेकिन असल में जो ज़रदा और मुतंजन की Recipe है वो सेला rice से ही अच्छी लगती है। ये एक तो खड़े खड़े रहते हैं, अलग अलग रहते हैं, और दूसरी बात ये टूटते नहीं हैं, ठीक है। और ये rice बने ही इन रेसिपीज़ के लिए, तो आपने इनको कम से कम एक से डेढ़ घंटा पहले भिगो के रखना है, ठीक है, इससे कम नहीं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पानी लेते हैं। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब पानी अच्छे से बॉयल आ जाएगा, इसमें एक दो टेबल स्पून हम कुकिंग ऑयल के और दूसरा हम सिरका ऐड करेंगे। सिरका ऐड करने से चावलों का कलर एक वाइट सा रहता है और चावल आपस में जुड़ते भी नहीं है, ठीक है। वन टेबल स्पून काफ़ी होगा। अब ये rice जिनको मैंने कोई डेढ़ से दो घंटे पहले भिगो के रखा था, इसमें ऐड कर देंगे, ठीक है। जिस चीज़ का आपने ख्याल रखना है वो ये कि चावलों में आपने हल्की सी कसर छोड़नी है जस्ट, ठीक है, हल्की सी कसर, क्योंकि वो हमने एंड पे दम पे पूरी करनी होती है, ठीक है। तो हाई फ्लेम के ऊपर इसको हम पकाएंगे, छः से सात आठ मिनट लेंगे ज़्यादा से ज़्यादा, और ये हो जाएंगे। ज़्यादा पानी इसलिए होता है कि चावल निखरे निखरे बने, इनकी जो पिच है, इनकी जो लेस है वो पानी के अंदर चली जाए और चावल हम बीच में से निकाल लें, ठीक है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब ये Recipe का असल मज़ा घी से ही आता है, तो यहाँ पे हमने एक तिहाई कप लेना है घी का। लो से फ्लेम के ऊपर छः से सात लौंग जाएंगे इसके अंदर, लौंग के बगैर कोई भी चावल नहीं बनते। और ये है एक बादियन का फूल, हाफ के जी हमारे पास rice थे, उस हिसाब से मसाले हैं। चार जाएंगी छोटी इलायची, बहुत अहम होती है इस Recipe में, इसकी खुशबू बहुत अच्छी लगती है। अब लो से फ्लेम के ऊपर ही हमने इसमें चीनी ऐड कर देनी है, तकरीबन तीन सौ ग्राम। हाफ के जी rice के लिए मैं तीन सौ ग्राम ले रहा हूँ, इतना इतनी चीनी काफ़ी होती है। और इसको हमने थोड़े से पानी के साथ इसमें मिक्स करना है। पानी ये एक चौथाई कप है, ठीक है, हाफ कप नहीं है, ये एक चौथाई कप है, इससे ज़्यादा आपने ऐड नहीं करना, वरना चावल जो है हमारे बहुत ज़्यादा गीले से रह जाएंगे एंड पे दम के बाद भी, ठीक है। तो इसको हम पकाएंगे ताकि चीनी अच्छे से मेल्ट हो। याद रखिएगा इसमें ड्राई फ्रूट्स मैंने ऐड नहीं किए, कब तक, जब तक कि चीनी मेल्ट नहीं हो जाती। अगर ये ड्राई फ्रूट्स पहले ऐड करते हैं, चीनी मेल्ट होने में बहुत टेम्परेचर लगता है, उसमें ये जो ड्राई फ्रूट्स हैं ये ख़राब हो जाते हैं, ठीक है। अब हमने इसमें rice ऐड करने जो हमने बॉयल कर लिए थे एक कनी छोड़ के, ठीक है, ये इसमें ऐड करके अब इसको मिक्स कैसे करना है, ये देखिए चम्मच ऐड करके इस तरह से चम्मच आपने ऊपर नीचे से ऊपर ला के आपने घुमा देना है, गोल गोल चम्मच नहीं घुमाना, बस इस तरह से, ठीक है, जिससे चावल आपके टूटेंगे भी नहीं। अब यहाँ पे कलर ऐड करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है लोगों को, गलत ऐड कर देते हैं, वाइट चावल मिलते नहीं। उसकी क्या टेक्निक है मैं आपको बताता हूँ।
लेकिन उससे पहले हम इसमें ऐड करेंगे, ये देखिए हमारे पास है मुरब्बा अशरफ़ी, इसकी Recipe मेरे चैनल पे मौजूद है, आप लिखिए मुरब्बा अशरफ़ी ijaz Ansari, आपको ये Recipe मिल जाएगी, अपन सारे की शॉप से आप ये ले सकते हैं। जस्ट दो ड्रॉप इसके अंदर मैं रूह की और एसेंस के ऐड कर रहा हूँ खुशबू के लिए, ठीक है। ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं पसंद आप ये स्किप कर सकते हैं, ठीक है। अब कलर देखिए, बिल्कुल थोड़ा, तकरीबन हाफ़ टी स्पून पानी के करीब आप पानी लेना, हाफ़ टी स्पून, ठीक है। उसमें थोड़ा सा कलर ऐड करके आपने अच्छे से मिक्स करके एक साइड पे थोड़ा सा ऐड कर देना, ठीक है। एक और तरीका भी होता है जिसमें चावल निकाल के कलरफुल किए जाते हैं, वो थोड़ा सा लंबा हो जाता है, लेकिन ये I think आसान है जो मैं आपको बता रहा हूँ तरीका, ठीक है। अब देखिए मैं दोबारा से जब कलर करूँगा, दोबारा से मैंने प्याली को धो लिया है और वही बात half tea one teaspoon just पानी के अंदर आपने इस कलर को ऐड करना है और फिर आपने चावलों पर डालना। अगर यहाँ पे पानी ज़्यादा हुआ तो क्या हो जाएगा, उससे क्या होगा, सारे rice उस कलर के हो जाएंगे, वाइट rice आपको मिलेंगे ही नहीं, ठीक है। छोटी छोटी बातें हैं, छोटी छोटी टेक्निक्स हैं जो आपने ध्यान से देखनी होती हैं, ठीक है। तो जो भी आपके पास कलर अवेलेबल हो, लास्ट टाइम मैंने ये बनाया था तो लोगों ने कहा था आपने बलून वाले कलर जो है वो ऐड कर दिए, तो जी जनाब मैं ऐसा ही बंदा हूँ, मुझे कलरफुल चीज़ें जो हैं वो अच्छी लगती हैं, जो कलर पसंद हो मैं उसमें ऐड कर देता हूँ, ठीक है। ज़रूरी नहीं होता कि आप एक ही चीज़ को हमेशा फॉलो करें, जो आपको अच्छा लगता है, जो आपको यूनिक लगता है, आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए, ठीक है। चार कलर पड़े थे मेरे पास, मैंने चारों ही ऐड कर दिए हैं थोड़े थोड़े, ठीक है। अब हमने इसको 15 से 20 मिनट का दम लगाना है नीचे तवा रख के। जब तवा नीचे रखते हैं तो थोड़ी देर के लिए 1 से 2 मिनट के लिए फ्लेम हाई कर देते हैं ताकि तवे का फ्लेम जो है वो अच्छे से बन जाए। उसके बाद फ्लेम को बिल्कुल लो कर देते हैं। 15 से 20 मिनट का आपने इसको सही से दम देना है। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये लें जी, बहुत ही मीठे, बहुत ही प्यारे, बहुत ही चाहने वालों के लिए बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही शानदार खुशबूदार मुतंजन तैयार है। अब यहाँ पे आपको एक एक निखरा, एक एक खिला हुआ चावल दूसरे से सेपरेट मिलेगा और कलर्स की वैसी के सुबहान अल्लाह। चलते हैं फाइनल लुक की तरफ, देखिएगा चावल एक एक कैसे गिरता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें, नेमतें और बढ़ते जो मकान में। तो मेरे प्यारे शानदार मुतंजन की Recipe तैयार है। इसी तरह जर्दा की Recipe के लिए, बिरयानी की Recipe के लिए, पुलाव की Recipe के लिए हमारे चैनल के सेक्शन में जाइए। दुआ में रखिए। अगले तक अल्लाह हाफिज़।